वेल गाइस, आप सबको हमारा यूट्यूब चैनल आयुष एप्स में स्वागत है। मैं हूं आपका दोस्त अविनाश। आज कुछ टॉपिक सीख लेते हैं, कैरेक्टरिस्टिक्स ऑफ shuddha aartava, यानी shuddha aartava लक्षण क्या क्या रहना चाहिए। Aartava आप कंसिडर कर सकते हैं menses और मेंस्ट्रुअल ब्लड। इधर कोटेशन है, मैक्सिमम आयुर्वेद में उपमान प्रमाण से यूज करा है, कंपैरिजन। कोटेशन पढ़ लेते हैं। शश अश्रुक प्रतिमम यतु याद्वा लाक्ष रसो उपमम तद आर्तवम प्रशंसन्ति यद्व स न विरंजयत। इसका मीनिंग समझ लेते हैं क्या है। शश अश्रुक, शश यानी रैबिट, अश्रुक यानी ब्लड, प्रतिमम वो मेंस्ट्रुअल ब्लड कैसा रहना, रैबिट ब्लड जैसा अपीयरेंस रहना। नेक्स्ट है लाक्ष रसो उपमम। लाक्ष रस यानी एक lac insects, maximum olden days में ए, नहीं अब आ, अभी भी यूज़ करते हैं। लैक एक इंसेक्ट्स रहता है, उस इंसेक्ट का जूस लेकर और एक्सट्रैक्ट लेकर क्लोथ्स को डाई करना, लिपस्टिक्स उस चीज़ों में यूज़ करते रहते हैं। अब गूगल में सर्च कर लीजिए, इन्फॉर्मेशन मिल जाएगा। नेक्स्ट है हम्म, लाक्ष रसोपबम तद आर्तवम प्रशंसन्ति यद्व सो न विरंजयत। इसका फुल मीनिंग एक ही है, जो भी हमारा मेंस्ट्रुअल ब्लड रहता ना, स्टेन नहीं करना, इजीली वॉशेबल रहना, आप इजीली वॉश करने के लिए आ जाना। अगर जो मेंस्ट्रुअल ब्लड स्टेन करता ना, वो प्योर Aartava नहीं कहलाता, shuddha aartava lakshana नहीं है, वो अशुद्ध है। अगर ब्लड में menses ब्लड में क्लॉट्स वो है अबनॉर्मलिटी से। लास्ट कोटेशन था वो अकॉर्डिंग टू सुश्रुता था। इस कोटेशन अकॉर्डिंग टू चरका। तपन इंद्रिय गोपाभम पद्मलक्त सन्निभम गुंज फल सवर्णम च विशुद्धम विधि शोणितम। इस कोटेशन का सिंपल सा मीनिंग है। फर्स्ट है तपनिया यानी रेड गोल्ड। मैं आज तक तो रेड गोल्ड नहीं देखा, आप देखे तो प्लीज़ कमेंट करके बता दीजिए। रेड गोल्ड। इंद्रा गोपाबा यानी रेड इंसेक्ट और फायरफ्लाइज। पद्मा, जो भी हमारा मेंस्ट्रुअल ब्लड रहता ना, वो पद्मा यानी रेड लोटस के पेटल्स के जैसा रिसेंबल करता कहते हैं पद्मा। नेक्स्ट है अलक्ता। अलक्ता यानी जब हम स्कूल डेज में ड्रामा करें तो फेस पेंटिंग करने के लिए कॉस्मेटिक्स यूज़ करते थे ना, वो अलगता है रेड कॉस्मेटिक जैसा। गुंजा फला सवर्णम च, गुंजा फला यानी ये एक सीड्स रहते हैं, वो सीड्स से जैसे रिजेंबल करता है, वो सीड्स ऐसे रहते हैं, फुल इधर एक साइड रेड रहता और एक पोर्शन ब्लैक रहता, एक गुंजा सीड्स है। आप नेक्स्ट ईयर द्रव्य गुण में देख सकते हो। गुंजा फल सवर्णम च विशुद्धम विधि शोणितम, ये क्या है, शुद्ध शोणित का लक्षण है। ऐसा शोणित रहे तो वो गर्ल में हमें फर्टाइल गर्ल कह सकते हैं, ये है उनका। ओके गाइस, आपको वीडियो अच्छा लगा तो शेयर करना मत भूलिए और कुछ फ्रेंड्सों को भी शेयर कर दीजिए यार, मोटिवेशन बढ़ जाता है। Thanks guys, keep supporting.